बिहार के मुखिया सीएम नीतीश ने कल ही जनता दरबार के बाद पत्रकारों से बात कर रहे थे और ये कहा था कि बिहार में शराब का चालू होना इम्पॉसिबल है। वो जीतन राम मांझी को जवाब दे रहे थे और फिर ये कहा कि कुछ लोग तो होते ही हैं जो गड़बड़ करते हैं, उन पर कार्रवाई हो रही है। लेकिन सवाल ये उठता है कि कार्रवाई सिर्फ गरीब, मजलूम और दलितों पर ही क्यों हो रही क्यों हो रही है? उन तमाम बड़े माफिया पर क्यों नहीं हो रही? विधानसभा परिसर में खाली शराब की बोतल पाई गई, उस पर क्या कार्रवाई हुई, क्या कोई अपडेट है? दरभंगा समाहरणालय में खाली शराब की सैकड़ों बोतलें बरामद हुई, उन पर क्या कोई कार्रवाई हुई? जमुई सर्किट हाउस में वहां से शराब की सैकड़ों बोतलें बरामद हुई, उस पर क्या कार्रवाई हुई? और अब एक और बड़ी खबर आ रही है। बड़ी खबर मुंगेर के तारापुर से है, जहां तारापुर अनुमंडल के कृषि विभाग के तहखाने से जो है मैखाना मिला है। यहां से लगभग सात सौ तिरानवे शराब की बोतलें मिली हैं, जिसमें सैकड़ों लीटर शराब की पुष्टि हुई है। आपको बता दें कि कृषि विभाग की जमीन है, जहां तालाब था वहां बांध बनाए गए थे और वहां लोहे का दो तहखाना था। लोहे की चादरों से बाकायदा वो तहखाना बनाया गया था। एक छोटा सा जो है मुंह था और उसको खोलकर जब वहां के डीएसपी पंकज कुमार ये सूचना मिलने पर कि वहां शराब की बोतलें हैं, जब पहुंचते हैं और जब उसके मुंह को खोला जाता है तो सबके होश पाख्ता हो जाते हैं, उनके होश उड़ जाते हैं। वहां से सात सौ तिरानवे शराब की बोतलें मिली हैं। अब सवाल ही उठता है कि वो जो कृषि भवन है वो सरकारी भवन है, तो क्या किसी सरकारी अधिकारी या सरकारी कर्मचारी के बिना यह मुनासिब है कि वहां सैकड़ों शराब की बोतलें जो है रखी गई थी और ये बाकायदा गुप्त सूचना मिली है? ये सवाल उठता है कि पांच साल में वहां कितने आ, लीटर शराब रखे गए थे, कितनी बोतलें शराब रखी, रखी गई थी, आखिर उस सिंडिकेट के पीछे कौन है? क्या बिना किसी सरकारी अधिकारी और कर्मचारी के बिना यह संभव है? अब जब सीएम नीतीश से सवाल पूछा जाएगा तब फिर वो बड़े प्यार से कहेंगे, हम तो कहते ही कि कुछ लोग गड़बड़ करने वाले होते हैं, जो भी गड़बड़ करेगा उस पर कार्रवाई होगी। लेकिन फिर सवाल उठेगा कि अब तक कोई बड़ा शराब माफिया जेल के सलाखों के पीछे क्यों नहीं पहुंचा है? जब दरभंगा समाहरणालय में शराब की बोतलें मिलती हैं, जब सर्किट हाउस में जहां एमएलए, एमपी, एम एमएलसी और बड़े-बड़े अधिकारी ठहरते हैं, वहां शराब की बोतलें कैसे मिलती हैं और जहां शराब की बोतलें मिली हैं उसको लेकर क्या अपडेट है, इसके पीछे कौन है? अगर आप इस बात का सबूत पेश नहीं कर सकते हैं, अगर आप उस शख्स की खोज नहीं कर सकते जो शराब की खाली बोतल विधानसभा परिसर में फेंक देता है, जो सिक्योरिटी की वजह से सबसे ज्यादा टाइट होता है, सीसीटीवी कैमरे लगे होते हैं, तो फिर आप ये कैसे दावा कर सकते हैं कि आप सीमावर्ती इलाकों में चेक पोस्ट पर सीसीटीवी कैमरा लगाकर आने वा-, बाहर से आने वाले राज्यों से शराब की खेप को रोक देंगे? यह एक बड़ा सवाल है। सवाल यह भी है कि सरकार के नियम के मुताबिक अगर कोई शराब पीकर उपद्रव या हिंसा करता है, यानी अगर कोई शराब पीकर पाया जाता है तो प्रशासन कह सकती है उपद्रव कर रहा है, उसके लिए जितना सजा का प्रावधान है उतने ही सजा का प्रावधान उन लोगों के लिए है जो शराब का आयात निर्यात कर रहा है, जो शराब को बड़ी मात्रा में एक दूसरे से जगह, दूसरे से एक से, एक से दूसरे जगह पहुंचा रहा है।
दोनों के लिए बराबर सजा है, जो कहीं ना कहीं सरकार के मंशा पर सवालिया निशान खड़ा कर रहा है। सवालिया निशान इसलिए भी खड़ा होता है कि इस वक्त बिहार में अगर आप शराब पीते हैं तो आपको या तो तीन महीने की जेल होगी या पचास हजार जुर्माना। अब इस बात को लेकर आप साफ अंदाजा लगा सकते हैं कि जो मजदूर, जो दलित समाज का लोग है, जो दो रोज मजदूरी करके पेट पालता है, दो सौ ढाई सौ कमाता है, वो पचास हजार रुपए नहीं दे सकता, यानी वो तीन महीने जेल में रहेगा। लेकिन जो पैसे वाला होगा वो शराब अगर पीता है तो पचास हजार रुपया देकर छूट जाएगा। और आप उस गरीब के बारे में सोचिए जो रोज दो सौ से ढाई सौ कमाता है, शराब पीने का आदी है, अगर वो तीन महीने जेल में रहेगा तो फिर उसके परिवार का पेट कौन पालेगा? तो कहीं ना कहीं शराबबंदी को लेकर जो कानून है वो अपने आप में जो है वो अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग कानून है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए अलग कानून, पैसे वालों के लिए, और जो गरीब है उसके लिए अलग कानून है। लेकिन ये जो खबर है, जहां तारापुर अनुमंडल कार्यालय के पास कृषि विभाग की जमीन पर बने तालाब के बांध में दो लोहे की चादरें बनवाई गई थी, जहां से सात सौ तिरानवे शराब की बोतलें बरामद हुई हैं। कुल मिलाकर तीन सौ अड़सठ लीटर शराब बरामद हुआ है। तो सवाल ये उठता है कि इसके पीछे कौन सा सिंडिकेट काम कर रहा था। आज भले ही ये पकड़ में आए हों, लेकिन साफ है कि बिहार में शराबबंदी को लागू हुए पांच साल हो गए हैं। इन पांच सालों में वहां कब कब कितने शराब रखे गए और इसके पीछे कौन जिम्मेदार है, तो क्या उन पर कार्रवाई होगी? लेकिन यकीन मानिए इसका उद्भेदन कभी नहीं हो पाएगा, इसको लेकर कभी अपडेट नहीं आएगा कि आखिर उसके पीछे जो शराब रखवाने वाले हैं उसमें से उन, उनसे कौन, उनके कौन से अधिकारी हैं, उनके कौन से कर्मचारी हैं। लेकिन CM Nitish फिर कहेंगे कुछ लोग तो गड़बड़ होते हैं जो गड़बड़ करेंगे ही। आप देखते रहे Janta Junction, जैसे कोई और बड़ी खबर आएगी तो हम उसे आपको इत्तला करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।